जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आप सबका Sleepy Classes में। तो दोस्तों आज के फ्यू मिनट सीरीज में हम डिस्कस करेंगे इंडिया की आर्कटिक पॉलिसी। तो थोड़ा सा रशिया यूक्रेन के मुद्दे से अब थोड़ा हम हटते हैं, थोड़ा दूर चलते हैं, बिकॉज पिछले एक महीने से सिर्फ रशिया यूक्रेन का ही मुद्दा इंटरनेशनल रिलेशंस में बना हुआ है। तो ये बात करते हैं इंडिया की आर्कटिक पॉलिसी की। और दोस्तों आर्कटिक काउंसिल से संबंधित दो क्वेश्चंस UPSC के Prelims में आ चुके हैं प्रीवियस क्वेश्चन पेपर्स में, तो वो दोनों क्वेश्चंस हम एंड में डिस्कस करेंगे, उनका आंसर्स आप जरूर कमेंट सेक्शन में देना। तो अगर हम इंडिया की आर्कटिक पॉलिसी की बात करें दोस्तों, तो 17 मार्च 2022 को इंडिया की आर्कटिक पॉलिसी स्थापित करी गई थी, बनाई गई थी। तो दोस्तों पहले तो ये समझ लें कि आर्कटिक काउंसिल के मेंबर स्टेट्स कौन से हैं ना। हर एक देखिए, हर एक ऑर्गेनाइजेशन के, हर एक संगठन के कुछ मेंबर स्टेट्स होते हैं, कुछ ऑब्जर्वर्स होते हैं, ठीक है। तो इंडिया जो है एक ऑब्जर्वर मेंबर है आर्कटिक काउंसिल का, लेकिन जो एट जो जो पक्के तौर पे जो परमानेंट मेंबर है आर्कटिक काउंसिल के, वो कौन से हैं? वो ये आठ देश हैं, जिसमें से Russia, Finland, Denmark, Norway, Sweden, Greenland, America और कनाडा। तो ये आठ देश आ जाते हैं। तो ये ज्योग्राफिकली भी आर्कटिक रीजन के राउंड सराउंड करते हैं, ठीक है। तो दोस्तों एक एक्रोनिम्स की बात करें, बिकॉज एक्रोनिम्स के तरीके से हमको ज्यादा चीजें याद रहती हैं। अब आप चाहें तो कैसे भी एक्रोनिम बना सकते हैं। तो अगर ये आठ स्टेट्स को याद रखना है तो एक, एक एक्रोनिम जो ऐसे मेरे को भी स्ट्राइक करा, वो कुछ हम ऐसे कर सकते हैं, ड्रंक्स जी एफ, ठीक है। तो ये ड्रंक्स जी एफ करके एक एक्रोनिम बना है, इसमें D for Denmark, R for Russia, U for USA, N for आपका Norway, C for Canada, S for Sweden और जी और एफ यानी कि ग्रीनलैंड और फिनलैंड। तो ये एक्रोनिम है, आप चाहे तो कोई और एक्रोनिम बना सकते हैं। एक्रोनिम बनाने से हमको वो चीज़ें याद रहती हैं, हमको नाम याद रहते हैं। तो फिर Prelims के टाइम पे खास करके जब हमको क्वेश्चन पूछा जाता है, जब हमें एलिमिनेशन करना होता है कि कौन से ऑप्शन सही है कौन से गलत है, तो ये एक्रोनिम्स काफ़ी हमको मदद करते हैं, ठीक है। अच्छा, अब आर्कटिक काउंसिल की और अगर हम बात करें, देखिए एक लीडिंग इंटरगवर्नमेंटल फोरम है ये, ठीक है। यहाँ पे कोऑपरेशन कोऑर्डिनेशन दिखाई जाती है between the Arctic states and also जो नेटिव लोग हैं जो आर्कटिक रीजन में रहते हैं, जो इंडिजिनस लोग हैं, जो वहाँ की ट्राइबल, जो वहाँ के ट्राइबल लोग हैं, या जो बाकी आर्कटिक इनहेबिटेंट्स हैं। तो इन सब मुद्दों पे अब देखिए आर्कटिक सर्कल की हम बात करते हैं, ग्लोबल वार्मिंग की बात आ जाती है कि आर्कटिक की जो आइस कैप्स है वो मेल्ट हो रही है, तो उसके चलते जो इकोसिस्टम कितना इंपैक्ट होगा, जो लोग वहां पे रहते हैं उनके ऊपर क्या इंपैक्ट होगा। तो ये जो आठ जो परमानेंट मेंबर्स हैं आर्कटिक काउंसिल के, ये रिस्पॉन्सिबिलिटी लेते हैं कि आर्कटिक इकोसिस्टम को कैसे कंजर्व किया जा सकता है। अब आर्कटिक काउंसिल जो है ये बनाई गई थी under the Ottawa declaration in 1996। Ottawa यानी कि कनाडा का, कनाडा की जो राजधानी है, कनाडा का जो कैपिटल है।
अब member states of Arctic Council की हम बात करें तो जैसे अभी आपको मैंने बताया कि ये जो आठ स्टेट्स हैं तो ये रखवाले हैं आर्कटिक रीजन के, विद इन दी आर्कटिक अगर हम सर्कल की बात करें। उसके अलावा यहाँ पे जो इनहेबिटेंट्स हैं, जो इंडिजिनस लोग हैं, वो भी बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं as far as conserving the ecosystem of Arctic is concerned, as far as formulating policies for this region is concerned. तो जो हेल्थ और वेलबींग है of the indigenous people of the living in the Arctic region, ये टॉप मोस्ट प्रायोरिटी में रहता है आर्कटिक काउंसिल के एजेंडा में। तो दोस्तों ये सिक्स परमानेंट पार्टिसिपेंट्स हैं, यानी कि इंडिजिनस पीपल हैं, ट्राइब्स हैं। तो इनकी संख्या की अगर हम बात करें, फॉर एग्जांपल एल्यूट हो गया, अथाबस्कन हो गया, ग्विच हो गया, इन्यूट हो गया, ठीक है, सामी हो गया, तो ये इंडिजिनस लोग हैं वहाँ के। तो उनकी संख्या की अगर हम बात करें तो 500 से लेके लाख तक भी इनकी संख्या हो सकती है। तो लगभग 40 लाख लोग हैं, लगभग 4 मिलियन, लगभग 40 लाख लोग हैं जो कि इनहेबिटेंट्स हैं, जो इंडिजिनस पीपल हैं, जो कि इस रीजन में, आर्कटिक रीजन में रहते हैं। अब दोस्तों बात करते हैं ऑब्जर्वर स्टेट्स की जो आर्कटिक काउंसिल में है। तो इंडिया हमारा जो है ऑब्जर्वर स्टेट है। तो इंडिया को जो ऑब्जर्वर स्टेटस था आर्कटिक काउंसिल में 2013 को मिला था। इंडिया के साथ साथ चाइना को, इटली को, जापान को, साउथ कोरिया को, सिंगापुर को भी 2013 में ऑब्जर्वर स्टेटस मिला था। ठीक है, तो ये बात याद रहेगी हमको। चलिए अब इंडिया एंड द आर्कटिक की हम बात करें। देखिए जो हमारा संबंध है आर्कटिक के साथ वो 100 साल से भी ज्यादा पुराना है। तो 100 साल पहले 9 फरवरी 1920 को एक ट्रीटी साइन करी गई थी, स्वालबार्ड ट्रीटी साइन करी गई थी। अब स्वालबार्ड क्या है? स्वालबार्ड ट्रीटी जो है, so basically this is the Svalbard region. So basically इस ट्रीटी के चलते जो नॉर्वे की सॉवरेनिटी है over the Arctic archipelago of Svalbard, ये डिसाइड करा गया था इस ट्रीटी के चलते। देखो हमारा जो संबंध है 100 साल पुराना है, establish by the Svalbard treaty. आज भी ये जो ट्रीटी है प्रोवाइड करता है right to visa free access and conduct of economic and commercial activities to the citizens of India in this Arctic archipelago. तो इंडिया को परमानेंट ऑब्जर्वर स्टेटस जैसे अभी हमने डिस्कस किया 2013 में मिला था। यहां पे एक और बात समझनी जरूरी है, देखिए ऑब्जेक्टिवली अब हम इस चीज को समझ रहे हैं because prelims पास में है कि इंडिया का जो पहला साइंटिफिक एक्सपेडिशन है आर्कटिक ओशन में वो 2007 में हुआ था और 2008 में जो हिमाद्री है, जो हमारा रिसर्च स्टेशन है आर्कटिक में, वो एस्टैब्लिश किया गया था। अब एक छोटा सा होमवर्क आपको दे रहा हूं, आपने कमेंट सेक्शन में यह बताना है, चलो हिमाद्री तो आर्कटिक का रिसर्च स्टेशन है, अंटार्कटिका में जो इंडिया ने रिसर्च स्टेशन एस्टैब्लिश किया था उसका क्या नाम है, कमेंट सेक्शन में बता दीजिए, ठीक है। और उसके अलावा India is the only developing country apart from China जिसने आर्कटिक में एक रिसर्च बेस बनाया है। तो हमारी काफी ज्यादा इन्वॉल्वमेंट इस रीजन में है। चलिए, तो ये दोस्तों स्वालबार्ड रीजन जैसे मैं आपको मैंने भी बताया था। अब इंडिया की आर्कटिक पॉलिसी की बात करें तो हमारी आर्कटिक पॉलिसी, बिकॉज देखिए अब 2013 से हम एक ऑब्जर्वर मेंबर हैं इस काउंसिल के, हमने वहां पे रिसर्च स्टेशन भी स्टैब्लिश करा है, तो हम इंटरेस्ट दिखा रहे हैं, तो इस करके हमने एक बहुत एक कंक्रीट पॉलिसी बनाई है टुवर्ड्स द आर्कटिक रीजन। तो अब ये बहुत ही ज्यादा लंबे अरसे से इस पॉलिसी की रिक्वायरमेंट थी, ठीक है। नाउ अब आर्कटिक की हम बात करें तो देखिए वो बहुत ज़्यादा अब ग्लोबल वार्मिंग की बात आती है तो आर्कटिक आइस कैप्स की बात करें, अंटार्कटिका की बात करें, ये मेल्ट हो रही है। अब देखिए चिंता का विषय तो ज़रूर बनता है क्योंकि ऑब्वियसली अगर ये पोलर आइस कैप्स मेल्ट करेंगी तो वाटर लेवल राइज करेगा, ठीक है, that can be very disastrous also. लेकिन अब इसके कारण आइस कैप्स मेल्ट होने के कारण हमको ये भी पता है कि नए शिपिंग के रास्ते बनेंगे, ग्लोबल शिपिंग रूट्स बनेंगी। देखिए यहाँ पे बहुत अबंडेंट हाइड्रोकार्बन और मिनरल रिसोर्सेज पाए जाते हैं। देखिए आज के टाइम पे हम स्ट्रेट ऑफ हॉर्मूज की बात करते हैं, स्ट्रेट ऑफ मलक्का की बात करते हैं, इंडियन ओशन में कितने ग्लोबल जो सी लाइंस ऑफ कम्युनिकेशन है, शिपिंग रूट्स हैं, वो कितने ज़्यादा अबंडेंट है। लेकिन अगर ऐसा चलता रहा, अगर ये पोलर आइस कैप्स आर्कटिक में मेल्ट करती रही तो वहां पे इतने रिसोर्सेज हैं जिसको टैप किया जा सकता है, जिसको हार्नेस किया जा सकता है, तो वहां पे नए शिपिंग रूट्स बनेंगे। तो अच्छी बात है कि ये बहुत सही टाइम पे, अच्छे टाइम पे हमने पॉलिसी आर्कटिक रीजन के टुवर्ड्स ओरिएंट करी है। तो अगर हम pillars of the Arctic policy की बात करें तो ये छह पिलर्स हैं आर्कटिक पॉलिसी के। एक science and research, climate and environmental protection, economic and human development, transportation, connectivity, governance and international cooperation और नेशनल कैपेसिटी बिल्डिंग। तो हमारी भी कोशिश है कैपेसिटी बिल्डिंग की अगर बात आती है कि कैसे हम कोलैबोरेट कर सकते हैं with like minded countries, let's say with UK, let's say with Japan और इवन विद रशिया, कि कैसे हम कैपेसिटी बिल्डिंग बढ़ा सकते हैं ताकि आर्कटिक रीजन का जो इकोसिस्टम है जो कि बहुत अभी फ्रेजाइल हुआ पड़ा उसको कंजर्व कर सके। सस्टेनेबल डेवलपमेंट की बात, सस्टेनेबल रिसोर्स मैनेजमेंट की बात आर्कटिक रीजन के ओरिएंटेड हम कर सकें। तो देखिए आने वाले समय में तो हमारा बहुत ज्यादा जो स्ट्रॉन्ग पार्टनर रहेगा इस रीजन में वो रशिया रहने वाला है, ठीक है। देखिए रशिया की अगर हम बात करें तो Russia accounts for half of the Arctic in the terms of area, और इस ये जो रीजन है आर्कटिक रीजन है ये 12 से 15% कंट्रीब्यूट करता है रशिया की जीडीपी को। याद करिए जो नॉर्ड स्ट्रीम 2 पाइपलाइन थी, हमने कितनी बार वो एडिटोरियल्स में भी डिस्कस करी थी। तो नॉर्ड स्ट्रीम 2 पाइपलाइन कहां से आती है? जो वेस्टर्न शेल्फ है आर्कटिक रीजन का, वहां से वो जर्मनी तक जाती है, ग्रेफ्सवाल्ड में जाती है, ठीक है। तो बहुत सारे अबंडेंट रिसोर्सेज हैं आर्कटिक रीजन में, तो इंडिया रशिया के साथ सिनर्जी दिखा सकता है, काफी कोऑपरेट कर सकता है, जहां पे हम भी इन रिसोर्सेज को टैप कर सकते हैं, ठीक है। Now the vast eastern Arctic area, अब जैसे अब ग्लोबल वार्मिंग बढ़ रही है तो रशिया को उतना ही एक्सेस मिल रहा है वहां पे। अब देखिए, अब अगर बर्फ वहां पे पिघलनी शुरू हो जाएगी तो डेफिनेटली वहां पे जो लैंड है वो क्लियर होना शुरू हो सकता है एग्रीकल्चर पर्पसेस के लिए। तो Russia is getting access to millions of acres of land for of agriculture access in the Arctic region. अब चाइना के रोल की यहाँ पे बात आती है तो हमने अभी पीछे पढ़ा है कि चाइना भी एक ऑब्जर्वर मेंबर है आर्कटिक काउंसिल में, ठीक है। चाइना भी 2000, जैसे इंडिया को 2013 में स्टेटस मिला था, चाइना को भी 2013 में मिला था। अब जनवरी 2018 में चाइना, देखिए अब चाइना की आदत है, चाइना बहुत सारी बातें डिक्लेयर कर देता है, ठीक है। तो China is also very big bully. तो चाइना ने कहा जी मैं तो एक नियर आर्कटिक स्टेट हूं। अब चाइना का वैसे ज्योग्राफिकली तो देखिए कोई इतना संबंध नहीं बनता, ठीक है, ज्योग्राफिकली तो हमारा भी आर्कटिक के साथ कोई संबंध नहीं है, ठीक है। तो हम ऑब्जर्वर हैं वहां पे, चाइना भी ऑब्जर्वर मेंबर है, ठीक है। जो डायरेक्ट मेंबर्स हैं वो तो हमने जो आठ देश है वो स्टार्टिंग में हमने पढ़ लिए, ठीक है ना। अब चाइना की असर्शन को काउंटर किया अमेरिका ने। अमेरिका ने बोला था देखो चाइना ऐसा है कि भाई दो ही तरह के वहां पे मेंबर्स हो सकते हैं, ये तो ओनली आर्कटिक स्टेट्स जैसे अमेरिका है, ठीक है, जैसे डेनमार्क है, जैसे रशिया है, या नॉन आर्कटिक स्टेट्स जैसे जापान है, जैसे जर्मनी है, जैसे चाइना है, ठीक है। तो ये आप जो कह रहे हैं कि आप नियर आर्कटिक स्टेट है, ये कोई बात एडअप नहीं करती है। अब हम बात करें अगर इन्वेस्टमेंट की, तो चाइना ने इस रीजन में 90 बिलियन डॉलर से ज़्यादा इन्वेस्ट किया हुआ है, वो भी 2012-2017 के बीच में। अब जैसे हम बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव की बात करते हैं, चाइना का एम्बिशियस जो इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोजेक्ट्स हैं, तो चाहे वो यूरेशियन रीजन में है, सेंट्रल एशियन रीजन में है, अफ्रीका में है, तो चाइना भी एक ऑल्टरनेटिव, एक अनदर ट्रांसपोर्टेशन कॉरिडोर ढूंढ रहा है of the Belt and Road Initiative to the Arctic region. तो चाइना की बहुत हैवी इन्वेस्टमेंट है वहां पे। अब कनेक्टिविटी की बात करें, देखिए दोस्तों, अब ये ऑब्वियसली शिपिंग, अब जैसे अगर ये बर्फ पिघलेगी, आइस जो कैप्स हैं वो मेल्ट करेंगी, डेफिनेटली अभी हमने शिपिंग रूट्स की बात करें तो ऑल्टरनेटिव शिपिंग रूट्स बनने शुरू होंगे, ठीक है। अब ये जो जोग्राफिकल लोकेशन है, this will ensure the shortest sea distance. जैसे जैसे बर्फ पिघलेगी, शिपिंग रूट्स बनेंगे, तो डिस्टेंस जो होगा between America, North East Asia, Europe, ये भी और कम होता रहेगा। अब अगर इंडिया की आर्कटिक पॉलिसी की बात करें, क्योंकि कनेक्टिविटी की बात यहाँ पे आती है, तो इंडिया की आर्कटिक पॉलिसी में टारगेट किया गया है INST, the International North South Transport Corridor, with Unified Deep Water System UDWS of Russia and its further extension into the Arctic. अब ये जो दोनों जो ये जो रूट्स हैं, अगर हम INSTC की बात करें, UDWS की बात करें, इस कनेक्टिविटी से हम trade potential of over 250 billion dollars को हार्नेस कर सकते हैं, ठीक है। अब दोस्तों यहां पे पहले समझ लें कि INSTC क्या है, है ना, because prelims पास में है तो ये चीजें हमको पता होनी चाहिए। देखिए INSTC जो कॉरिडोर है, ठीक है, ये 7200 kilometre long multi mode network है of ship, rail and road route, जो कि गुड्स मूव करेगा between India, Iran, Afghanistan, Azerbaijan, Russia, Central Asia, Europe. तो हम कितनी बार बात करते हैं ना कि हमारी जो कनेक्टिविटी है सेंट्रल एशिया के टुवर्ड्स बहुत पुअर है, है ना। अब यहां पे देखिए ईरान में हमने चाबहार पोर्ट भी बनाया है, तो अगर टेक्निकली INSTC की बात करें तो हमारा जो एक्सेस है वो आर्कटिक तक बहुत बेहतर हो सकता है, रशियन रीजन तक बहुत बेहतर हो सकता है। तो जो रूट है प्राइमरीली INSTC कॉरिडोर की, वो रिवॉल्व करेगी between India, Iran, Azerbaijan and Russia. तो यहां पे हमने चाबहार प्रोजेक्ट भी बनाया है ईरान में, ये भी हमको याद रहे बात, ठीक है। अब अगर हम बात करें U W U D W S की, वो भी अभी हमने बात करी कि हमारी आर्कटिक पॉलिसी में लिंकिंग की बात करी गई है बिटवीन INSTC and UDWS। तो unified deep water system of जो रशिया है ये कनेक्ट करेगा जो कि मेजर सीज हैं यूरोप की, तो वो कौन सी हैं? Baltic Sea, White Sea, Caspian Sea और ब्लैक सी। तो कैस्पियन सी और ब्लैक सी को कनेक्ट बीच में कौन सा, यहां पे बीच में कौन सी बॉडी आ जाती है? सी ऑफ एजोव, ठीक है। सी ऑफ एजोव के बगल में यहां पे क्या है आपका? क्रिमिया। तो देखिए दोस्तों मैप्स को ना बहुत ध्यान से पढ़िए, यूक्रेन क्राइसिस के चलते बहुत सारी वहां पे वाटर बॉडीज हैं, बहुत सारे पोर्ट्स हैं, तो आपको पता होने चाहिए बिकॉज अभी वो काफी न्यूज़ में भी है, ठीक है। तो यहाँ पे ये बात आ गई UDWS की कि भाई ये जो चारों के चारों जो नदियां हैं इनको कनेक्ट किया जाएगा इन दिस प्रोजेक्ट. थोड़ा सा वैल्यू एडिशन हो गया इस टॉपिक में। तो कंक्लूजन क्या निकलता है, देखिए हम इतनी वहां पे इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं तो बहुत अच्छी बात है, ठीक है। हम लाइक माइंडेड कंट्रीज के साथ वहां पे इन्वेस्ट करने को तैयार हैं कि कैसे वहां की इकोसिस्टम को हम कंजर्व कर सकते हैं, वहां पे कितने रिच रिसोर्सेज हैं, हाइड्रोकार्बन रिसोर्सेज हैं, उसका भी हम फायदा उठा सकते हैं, ठीक है। The policy is also focused on the scientific research which includes के जो लिंकेजेस हैं between monsoon and climate change. देखिए हम अपने अगर हिमालयन आइस कैप्स की भी बात करें वो भी मेल्ट कर रहे हैं, जो हिमालयन ग्लेशियर्स की बात करें वो भी मेल्ट कर रहे हैं। तो ये जो स्टडी है जो यहाँ पे करी जाएगी वो कहीं ना कहीं हिमालयन इकोसिस्टम को भी कैसे हम कंजर्व कर सकते हैं उसके भी काम में होगी। और ये जो पॉलिसी है, हम अपने हम वसुधैव कुटुंबकम की बात करते हैं, सिविलाइजेशन एथोस की बात करते हैं, that the world is but one family, ठीक है, कॉस्मोपॉलिटनिज्म की हम बात करते हैं ना। तो ये जो आर्कटिक पॉलिसी है ये भी बहुत इंक्लूसिव है, बहुत पार्टिसिपेटिव है, जहां पे इंडिया अपनी रेडीनेस दिखा रहा है कि भी हम भी एक बहुत सिग्निफिकेंट पार्ट प्ले करना चाहते हैं कि कैसे हम आर्कटिक रीजन की जो फ्रिजिलिटी है उसको कंजर्व कर सकें। तो दोस्तों क्वेश्चन, दो क्वेश्चंस मैं आपके साथ शेयर कर रहा हूं जो कि प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर्स में से UPSC में आए हैं related to the Arctic Council. ये पहला क्वेश्चन आपके सामने है, तो आपने कमेंट सेक्शन में बताना है, बहुत ईजी क्वेश्चन है, 2014 में आया था, UPSC का है। Consider the following countries: Denmark, Japan, Russia, UK, USA. Which of the above are the members of the Arctic Councils? चार ऑप्शंस हैं आपके नीचे, तो आप कौन सा सही ऑप्शन है कमेंट सेक्शन में बताइए, ठीक है। अगला क्वेश्चन, तो ये 2015 में आया था। The term Ind Arc sometimes seen in the news is the name of A, an indigenously developed radar system inducted into Indian defense, B, India satellite to provide services to the countries of Indian Ocean Rim, C, a scientific establishment set up by India in the Antarctic region, or D, India's underwater observatory to scientifically study the Arctic region. तो इजी क्वेश्चन है, आप इसका आंसर कर सकते हैं। कमेंट सेक्शन में आपने तीन चीजें बतानी है इन दोनों क्वेश्चंस के आंसर, और तीसरा कि अंटार्कटिका में जो इंडिया का रिसर्च स्टेशन है उसका क्या नाम है। चलिए सो दोस्तों आज के फ्यू मिनट सीरीज में इतना ही, मिलेंगे बहुत जल्द एक और टॉपिक के साथ। तो आप अपना ख्याल रखिए और पढ़ते रहिए। Thank you so much, जय हिंद।